जो इनसान दिन के 24 गंटों में से अपने शरीर को एक गंटा एक गंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए खिलियो से चुरूर से ही मेरा मानना है कि अपनी अच्छी सेहत के जिम्मेदार हम लोग खुद हैं जो इनसान दिन के 24 गंटों मैं ये बात पहले मी दोरा चुका हम फिर दोरा जो इनसान दिन के 24 गंटों में से अपने शरीर को एक गंटा एक गंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए खिलियों सोब इस एक गंटे में आप चाहे जो एनी फॉर्म उप एक्सिसा आप लो कर लो jut tu आपको पसंदो चाहे जिम चले जो जाए गंटिर या रनिंग कर लो सम गटर जूंबा कर लो crossfit कर लो या something like as simple as walking कर लो कुछ भी करो याज लेकिन करो अगर कुछ नहीं करोगे तो मरोगे अब बात करते हैं सबसे important चीज जो है exercise के साथ उसके hand to hand जाता है वो सही diet maintain रखना है मैं आज भी आपको बताओं फिल्म की shooting पे रोज जाता हूं लेकिन घर का खाना लेकर जाता हूं घर का डबा लेकर जाता हूं कभी-कभी heroine बोलती है या कोई और बोलता है तो घर से डबा लेकर आता है हाँ भाईया मैं घर से ही डबा लेकर आता हूं मुझे अभी भी याद है मैं आप लोगों को पताओं कि मैं जब मेरे पीश म्हें इतने पैसे नहीं थे जम्हे जहां ला पाता था कभी कुछ तो मैं पता है क्या करता था भीजैयी कुछ निथी अपता चयारल पर च्छ श्क क कंपगा हो समस्ति या तर चार आप 85-65 तर चार आपट खने, के खने के खनाक आ लेगे discipline maintain रखना हमारे हाथों में है और इसमें कोई rocket science नहीं है घर की दाल, रोटी, सबजी और थोड़ा बहुत घी जो कई-कई लोगों को लगता है कि यार भाई कलस्ट्रोल है नहीं भाई असली घी उसमें थोड़ा डालो और देखो वारे न्यारे हो जाएंगे बढ़िया हो जाएगा बोन्स के अंदर ताकत आती है कोई भी डॉक्टर को पूछ लो सो गाईज से येस घर का खाना एक्सराइस की बात होगे लेकि आराम करना भी सबसे बढ़िया एक्सराइस आराम भी होता है चार गेंटे या पांच गेंटे नए आपको आपके बॉड़ी सईफ फंक्शन करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा जरूरी है आराम और वो है आठ गेंटा आठ गेंटे की नीन और अगर आठ गेंटे की नीन दाएगी आपका शरीर आपको बहुत साथ देगा आपको बहुत साथ देगा और दूसरी बात ऑफिस से घर पहुचो तो अपने मूबाइल को दूर रखो परिवार को साथ लाओ आगे लाओ करीब लाओ ठस्ट भी